नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. तेलंगाना के मुख्यमंत्री और बीआरएस के प्रमुख K. chandrashekhar rao लगातार डंके की चोट पर जीत का ऐलान कर रहे हैं। जी हां, तेलंगाना में जैसे जैसे विधानसभा चुनाव की तारीख नजदीक आ रही है, वैसे वैसे ही यहां पर सियासी सरगर्मियां तेज होती जा रही हैं। मालूम हो कि बीते 10 सालों से K. chandrashekhar rao की इस राज्य में सरकार है। कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी तक को वह चुनौती देने में कामयाब होते हुए नजर आए हैं और एक बार फिर से वह मुख्यमंत्री बनने का दावा कर रहे हैं। और ऐसे में अब उन्होंने एक बार फिर से साफ तौर पर कह दिया है कि जब तक मैं जिंदा रहूंगा तब तक ये राज्य धर्मनिरपेक्ष राज्य रहेगा। जी हाँ, जानकारी के लिए आपको बता दें कि K. chandrashekhar rao ने हाल ही में कहा कि वह तब तक आराम नहीं करेंगे जब तक सभी वर्गों के लोगों का विकास नहीं हो जाता। इसी के साथ साथ उनका कहना यह रहा कि जब तक वे जिंदा हैं तब तक तेलंगाना धर्मनिरपेक्ष राज्य बना रहेगा। हैदराबाद से तकरीबन 90 किलोमीटर दूर जनगांव में एक रैली को उन्होंने संबोधित किया, जहां पर CM केसीआर ने साफ तौर पर कहा कि जनता से उनकी पार्टी ही, अ, के उम्मीदवार को वोट देने का अनुरोध किया और इसी के साथ उन्होंने लोगों को आगाह किया कि वे कांग्रेस की चिकनी चुपड़ी बातों में न आए। और ऐसे में देखा गया कि यहां पर केसीआर ने एक बेहद बड़ी चुनौती दे दी। केसीआर का कहना रहा कि बीते 10 सालों में इस राज्य में कोई सांप्रदायिक तनाव नहीं हुआ। हैदराबाद शहर शांतिपूर्ण है, बिजनेस के अनुकूल हमारी औद्योगिक नीति के कारण लाखों करोड़ों रुपए का निवेश प्रवेश में आ रहा है। हमारे युवाओं को नौकरियां मिल रही हैं, ये भविष्य में जारी रहना चाहिए। विकास और प्रगति जारी रखने के लिए बीआरएस के लिए वोट मांगते हुए उनका कहना रहा कि कांग्रेस का कहना है वे एकीकृत भूमि प्रबंधन पोर्टल धरणी को खत्म करेंगे, जिसके बारे में उन्होंने कहा कि इससे अराजकता फैल जाएगी। केसीआर का कहना है कि तेलंगाना एक एकमात्र ऐसा राज्य है जो किसानों को 24 घंटे मुफ्त बिजली देता है। आप चाहते हैं कि किसानों की जमीन सुरक्षित रहे, इसी तरह पंजीकरण जारी रहे तो आपको कांग्रेस पार्टी को दंड देना चाहिए और उन्हें सबक सिखाना चाहिए। इस तरह से देखा जाए तो उन्होंने यहाँ पर कांग्रेस को चुनौती दे दी। लेकिन बड़ी बात ये रही है, गौरतलब यहाँ पर ये रहा है कि केसीआर ने बीजेपी पर हमला नहीं साधा, बीजेपी का उन्होंने जिक्र तक नहीं किया और दूसरी ही तरफ यहाँ पर तमाम योजनाओं का भी वह ऐलान करते हुए साफ तौर पर नजर आए हैं। जहां एक तरफ राहुल गांधी, sonia gandhi का साफ तौर पर कहना रहा है कि तेलंगाना में वह अपनी सरकार सत्ता में लाना चाहते हैं, sonia gandhi का ये सपना है। वहीं राहुल गांधी ने 6 गारंटियां दी जब वह तेलंगाना पहुंचे, जनसभा को संबोधित किया। आपको मालूम हो कि 2018 के चुनाव में देखा गया कि बीआरएस ने जीत हासिल की, जहां पर 119 विधानसभा सीटों में से बीजेपी एक सीट पर सिमटती हुई नजर आई और कांग्रेस तकरीबन 16 सीटों पर जीत हासिल की। ऐसे में देखना होगा यहां पर प्रचंड बहुमत के साथ जीती थी बीआरएस, क्या वाकई में एक बार फिर से तीसरी बार मुख्यमंत्री बन पाएंगे केसीआर या फिर नहीं? ये बेहद बड़ी बात और ये बेहद बड़ा सवाल उठता है। लेकिन आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए कांग्रेस के साथ साथ बीजेपी भी केसीआर की सरकार पर हमलावर है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इस दल पर हमलावर होते हुए दिखाई दिए हैं बीते कल। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।